हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 9 December और 10 December से Uttar Pradesh current affair के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी pdf डाउनलोड करनी है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से इसकी pdf डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में Uttar Pradesh सरकार ने दांदूपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा है? ऑप्शन नंबर ए है माँ बाराही देवी, बी है माँ वैष्णवी देवी, सी है महागोरखनाथ रेलवे स्टेशन और डी है अटल रेलवे स्टेशन। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए माँ बाराही देवी। तो अभी हाल ही में Uttar Pradesh सरकार ने दांदूपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर माँ बाराही देवी रेलवे स्टेशन रख दिया है। अब चलिए देखते हैं डिटेल में। प्रयागराज से करीब 55 से 60 किलोमीटर दूर प्रतापगढ़ जिले की रानीगंज तहसील में पड़ने वाला दांदूपुर रेलवे स्टेशन अब माँ बाराही देवी धाम से जाना जाएगा। नाम बदलने के लिए केंद्र सरकार की सहमति मिल गई है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी नाम बदलने को हरी झंडी दे दी है। दांदूपुर रेलवे स्टेशन यूपी के प्रतापगढ़ जिले की रानीगंज तहसील मुख्यालय पर स्थित है। यहाँ से करीब छः किलोमीटर दूर परसरामपुर गांव में ऊंचे टीले पर मां बाराही देवी का प्रसिद्ध मंदिर है, जहां दूर दूर से लोग आते हैं। यहाँ भव्य मेला भी लगता है। मंदिर की ख्याति काफ़ी दूर दूर तक फैली हुई है। इस स्टेशन का नाम बदलने की मांग काफ़ी लंबे समय से चली आ रही थी और अब इस रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। तो इस रेलवे स्टेशन का नाम अब क्या हो गया है? माँ बाराही देवी धाम railway station, Dandupur railway station का नाम हो गया है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। The people for the ethical treatment of animals PETA India ने किसको 2020 का साल का स्वयं सेवक नामित किया है? ऑप्शन नंबर ए है पंकज गुप्ता, बी है हेमंत कुमार, सी है अयान बनर्जी और डी है तरुण मजूमदार। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number C Ayan Banerjee. तो अभी हाल ही में पेटा इंडिया ने साल 2020 का स्वयं सेवक अयान बनर्जी को नामित किया है। चलिए डिटेल में देखते हैं इसके बारे में।
The people for the ethical treatment of animals PETA India ने ओपी जिंदल ग्लोबल यूनिवर्सिटी के छात्र अयान बनर्जी को अपना 2020 का साल का स्वयं सेवक नामित किया है। प्रयागराज का 18 वर्षीय छात्र अयान एक वीगन है और वह दो साल पहले पेटा इंडिया के स्वयं सेवक में शामिल हुआ था। महामारी के दौरान उन्होंने छात्रों को वीगन भोजन पर पेटा यूथ के ऑनलाइन वेबिनार में शामिल होने के लिए प्रोत्साहित किया था। तो अब यहाँ पर ये जो पेटा आया है, ये पेटा है क्या? तो देखिए, एक होता है पेटा और एक है पेटा इंडिया। तो पेटा होता क्या है? पेटा का फुल फॉर्म है people for the ethical treatment of animals. ये एक अमेरिकी पशु अधिकार संगठन है और ये कहाँ पर स्थित है? नॉरफॉक वर्जीनिया में, संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थित है। अब इसी तरह से एक है पेटा इंडिया। तो ये पेटा इंडिया हमारे भारत में जो पशुओं के अधिकार की रक्षा करने के लिए संगठन है और जो पशुओं पर अत्याचार होते हैं उसकी रक्षा के लिए एक संगठन होता है जो कि पेटा इंडिया हमारे भारत में है। और पेटा इंडिया का प्रारंभ कब हुआ था? तो जनवरी 2000 में पेटा इंडिया का प्रारंभ हुआ था। और पेटा इंडिया कहाँ पर स्थित है? तो पेटा इंडिया भारत में मुंबई में स्थित है। और पेटा इंडिया का सरल सिद्धांत है कि मनोरंजन, खाने, पहनने, प्रयोग करने के लिए पशुओं पर हमारा अधिकार नहीं है। पेटा इंडिया अपने अनुसंधान कार्यों से पशुओं पर हो रहे अत्याचारों के प्रति शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास कर अनगिनत पशुओं के जीवन को बचा रही है। तो ये पेटा इंडिया एक संगठन है जो कि पशुओं पर हो रहे अत्याचारों और अधिकार के लिए एक ये संगठन है जिसके लिए ये लड़ता है। अगला क्वेश्चन है, दिसंबर 2020 में Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस शहर में एमएसएमई ऋण मेले के दौरान तीन दशमलव पाँच चार लाख एमएसएमई इकाइयों को दस हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए ऋण वितरित किया? ऑप्शन नंबर ए है आगरा, बी है लखनऊ, सी है मथुरा और डी है कानपुर। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी लखनऊ। अब चलिए डिटेल में देखते हैं। Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में एमएसएमई ऋण मेले के दौरान तीन दशमलव पाँच चार लाख एमएसएमई इकाइयों को दस हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए का ऋण वितरित किया।
मुख्यमंत्री ने आत्मनिर्भर भारत पैकेज के तहत नई एमएसएमई के साथ साथ नई स्थापित इकाइयों को ऋण वितरित किया। मुख्यमंत्री ने one district one product scheme के प्रशिक्षुओं को उनकी व्यवसाय से संबंधित उन्नत टूल किट भी वितरित किए। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश का कोई भी युवा जो अपना नवीन उद्यम शुरू करना चाहता है, उसे पूंजी की कमी नहीं होने दी जाएगी। प्रत्येक उद्यमी को आवश्यकता अनुसार ऋण उपलब्ध कराया जा रहा है। यह काम आगे भी जारी रहेगा। तो जो ये एमएसएमई है, ये होता क्या है? तो देखिए एमएसएमई का फुल फॉर्म होता है micro small and medium enterprises, ये इसका फुल फॉर्म है। और एमएसएमई एक बिजनेस लोन होता है जो कि सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्योग को दिया जाता है। तो इस लोन को ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में दस हज़ार तीन सौ नब्बे करोड़ रुपए जो है लोन के तौर पर वितरित किए हैं। और उन्होंने ये कहा है कि मुख्यमंत्री ने कहा है कि कोई भी युवा जो कि नवीन उद्यम शुरू करना चाहता है तो उसके लिए पूंजी की कमी नहीं होने दी जाएगी और उसे आवश्यकता अनुसार ऋण जो है वो उपलब्ध कराया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 9 दिसंबर को उत्तर प्रदेश के किस जिले में चीनी मिल के नए प्लांट का उद्घाटन किया है? ऑप्शन नंबर ए है बस्ती, बी है गोंडा, सी है सोनभद्र और डी है ललितपुर। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है option number A Basti. Detail में देखते हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को बस्ती के मुंडेरवा और गोरखपुर के पिपराइच चीन मिल में चीनी मिल में स्थापित सल्फर मुक्त प्लांट का लोकार्पण किया। गन्ना विभाग लखनऊ की तरफ से जारी विज्ञप्ति के मुताबिक मुख्यमंत्री बुधवार को पहले बस्ती के मुंडेरवा चीनी मिल में सल्फर मुक्त प्लांट का लोकार्पण करेंगे और उसके बाद पिपराइच चीनी मिल के प्लांट का। इन दोनों नई चीनी मिलों का मुख्यमंत्री ने गत वर्ष लोकार्पण किया था। उसी दौरान उन्होंने यह घोषणा की थी कि दोनों चीनी मिलों में सल्फर मुक्त चीनी का उत्पादन कर अच्छी गुणवत्ता की चीनी बनाई जाएगी। और अब उन्होंने सल्फर मुक्त एक ये जो प्लांट है उसका लोकार्पण किया है बस्ती के मुंडेरवा और गोरखपुर के पिपराइच चीनी मिल में। ठीक है, अगला पॉइंट है पिपराइच एवं मुंडेरवा चीनी मिलों द्वारा गत पिराई सत्र में पैंतालीस दशमलव तीन तीन तथा चवालीस दशमलव एक लाख क्विंटल गन्ने की पिराई कर क्रमशः चार दशमलव चार तीन लाख क्विंटल तथा चार दशमलव जीरो दो लाख क्विंटल चीनी का उत्पादन हुआ है। ये जो मिल हैं, पिपराइच मिल और मुंडेरवा मिल, इसमें पिछले वर्ष चार दशमलव चार तीन लाख क्विंटल और ये जो मुंडेरवा है उसमें चार दशमलव जीरो दो लाख क्विंटल चीनी का उत्पादन हुआ है। इसके अलावा पिपराइच चीनी मिल द्वारा तीन लाख पंद्रह हज़ार छः सौ नब्बे मेगावाट तथा मुंडेरवा चीनी मिल द्वारा इकतालीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर मेगावाट विद्युत उत्पादन कर राजस्व भी अर्जित किया है। तो दोस्तों ये थे 9 दिसंबर और 10 दिसंबर से Uttar Pradesh current affair की इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। अब हम देखते हैं पिछली वीडियो का क्वेश्चन जो कि हमने आपसे पूछा था। तो ये था क्वेश्चन, दिसंबर 2020 में किसे इलाहाबाद विश्वविद्यालय का नया नियमित कुलपति नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर था option number B, Sangeeta Srivastava. तो कई स्टूडेंट्स ने इसके करेक्ट आंसर दिए और मैं हर रोज़ कहता हूँ, फिर से कहता हूँ कि आपसे जो भी क्वेश्चन पूछा जाए आप उसका जवाब ज़रूर दिया करो। तो चलिए आज का क्वेश्चन है, ये है आज का क्वेश्चन, हाल ही में दो करोड़ से अधिक कोरोना टेस्टिंग करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? इसका ऑप्शन नंबर ए है महाराष्ट्र, बी है दिल्ली, सी है तमिलनाडु और डी है Uttar Pradesh. तो इस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है और आप जवाब ज़रूर दिया करो, क्योंकि जब भी आप किसी भी क्वेश्चन का लिख कर जवाब दोगे तो उस क्वेश्चन को आप हमेशा के लिए याद कर लेते हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.